inverse trigonometric function प्रिद्लों त्रिकोर्ड मिती फ़लन के अंतरके त्रिकोर्ड मिती के विस्यम कुछ त्वासा जानेंगे x बराबर sin theta होता था ठीक है x बराबर sin theta होता था और theta यहाँ क्या है? कॉर है, angle है ठीक है, यदि मान लेते हैं 30 degree है, 45 है 60 है 90 है या इक्सेटरा हो सकता है तो यदि हम थीटा की जगा 30 डीर रखते हैं तो X बराबर साइन 30 तो साइन 30 का मान क्या हो गया एक बटे दो प्राप्त हुआ और यदि थीटा ही जहां हम 45 डीर रखते हैं तो X बराबर साइन 45 तो वैलू आ गई 1 अपान रूट 2 और X की जगा थीटा की जगा 60 डीर रखते हैं तो साइन 60 का मान रूट 3 बाइ 2 तो अर्थाद हमको यहां से यह साँज में आता है कि यह जो थीटा है जहां हम वैलू थीटा की बार बार बदल दे रहे हैं तो यह थीटा हमारा क्या हो गया डोमेन हो गया और जो थीटा का मान रखने पर जो हमको वैलू प्राप्त हुई साइन की वो हमारा क्या हो गया रेंज हो गया परिसर हो गया ठीक है जैसे X वराबर साइन 60 है तो साइन को इधर लेके आएंगे तो sin inverse x is equal to 60 अब हमको प्रितलों वित्ती फलन में क्या पढ़ना है inverse diagrammatic function में पढ़ना है कि इस x अब हमें x यहां ग्यात होगा x हमारा हो गया domain x क्या हो गया? domain हो गया और कहरा हमें find out करिए कि यह x जो value है वो किस angle की है अर्थाथ हमें range हमारी यहां क्या हो गई? angles हो गई तो अर्थाथ sin inverse 1 by 2 किस की value होती है? 30 degree का मान होता है 1 upon root 2 किस का होता है? sin 45 degree का तो हम लोगों को अब यहां पर x की value find out करनी है तो इसमें पहले in trigonometric में क्या होता था? in trigonometric में होता था कि y is equal to sin theta है ठीक है? तो वहाँ theta क्या हो गया? domain ठीक है angle और range क्या हो गई? number of volumes numbers हो गई, value हो गई ठीक है? और inverse trigonometric में क्या होता है? y is equal to sin inverse x है y is equal to sin inverse x में domains क्या है? numbers है, value है और range क्या होगी? हमारी angles होगी ठीक है? इसी बेकार हमने अलग-अलग sin inverse, cos inverse, tan inverse cot inverse, second inverse, cosec inverse की domain और range को एक table के द्वारा लिखा हुआ है समझा रहे हैं जो हमको याद करना पड़ेगा जो बहुत हमारी लिए important है जो हमारी questions को हल करने में बहुत जादा इनकी मदद प्राप्त होगी ठीक है y बराबर sin inverse x है जिसकी domain होता है minus 1 से 1 के बीच और ये भी included होंगी हमारी domain में minus 1 और 1 को closed interval है ये ठीक है और range क्या होगी minus pi by 2 से pi by 2 के बीच और ये minus 1 से 1 का मतलब है कि जो x की value है वो minus 1 के बराबर भी होगी और उससे बढ़ी और 1 के बराबर और 1 से छोटी भी होगी उसे परकार इसकी जो range आई वो minus pi by 2 से बढ़ी और बराबर और उस x pi by 2 से बराबर और उसके छोटी भी होगी ठीक है अर्थातिन range होगी और cos inverse x का क्या होगा y बराबर cos inverse x का क्या होगा minus 1 से 1 के बीच होगी, इंक्लूड होगा 1 or minus 1 और 0, pi के बीच बिलॉंग करेगा और 0 से पाई भी आंसर होगा y ब्रावर 10 इनोस x का क्या होगा? real number, सारे real numbers उसके domain होगे और इसका जो परिसर होगा वो minus pi by 2 से pi by 2 के बीच होगा अब यहाँ minus pi by 2 और pi by 2 inclusion नहीं होगा इसको हम लोग लिख सकते हैं minus pi by 2 is greater than y less than pi by 2 ठीक है? तो जो इसके बीच में आएगी तो y ब्रावर cot inverse x क्या होगा? इसका भी domain real number होगा और इसकी जो value होगी वो 0 से pi के बीच belong करेगी इसे पेकार y is equal to second inverse x है जो real number तो होगा पर domain उसमें minus 1 से 1 के बीच को छोड़ कर होगा minus 1 और 1 के बीच की सभी अव्यों को छोड़ कर पूरा real number उसका domain होगा और जो range होगा वो minus pi by 2 कामा pi by 2 के होगा और सिर्फ उसमें 0 को छोड़ कर ठीक है y ब्रावर cotic inverse x है वो पूरा real number होगा minus 1 और 1 को छोड़ कर और 0 से pi के होगा और minus pi by 2 को छोड़ कर कुछ हमारी फार्मूले हैं जो हमारी use होंगे सवाल में sin inverse minus x है कहीं तो उसको हम minus sin inverse x लिए सकते हैं tan inverse minus x है तो उसको minus tan inverse x लिए सकते हैं cos minus x है inverse minus x है कि भी माइनस sin inverse x नहीं लिखेंगे, हम लोग, हम उसको लिखेंगे, cos minus x को, cos inverse minus x को, pi minus cos inverse x लिखेंगे, और cot inverse minus x को, pi minus cot inverse x लिखेंगे, sec inverse minus x को, pi minus sec inverse x लिखेंगे, इससे related को सवाल है, इसमें सबसे पहला है sin inverse 1 upon root 2 का मुख्य मान गयाद कीजिए तो हम मान लेंगे y बराबर sin inverse 1 upon root 2 है तो sin inverse से दाएगा sin y बराबर 1 upon root 2 sin में 1 by 2 किसका मान होता है sin pi by 4 का तो sin sin से y आ गया pi by 4 sin y is equal to sin pi by 4 तो y is equal to pi by 4 अच्चु कि pi by 4 belongs करता है minus pi by 2 और pi by 2 के बीच आता इसलिए हमारा आंसर सही है sin inverse 1 by 2 is equal to root 2 is equal to pi by 4 हमारा आंसर हो गया दूसरा example है sin inverse minus root 3 by 2 ठीक है तो हम इसको अपने rules के तरह sin inverse minus x के साहता से minus sin inverse x लिख सकते हैं तो इसको sin inverse minus root 3 by 2 को minus sin inverse root 3 by 2 लिख लिए और root 3 by 2 किसका मन होता है sin pi by 3 का sin inverse sin cancel तो आगया minus pi by root 3 pi by 3 और minus pi by 3 ब्लांग करता है minus pi by 2 pi by 2 में आता है इसलिए आंसर हो गया sin inverse minus root 3 by 2 is equal to minus pi by 3 इसलिए बेकार next example है हमारे पास cos inverse minus 1 by 2 तो इसको हम रूख कैसे लिख सकते हैं हमने जो नियम बताया है इसमें cos inverse minus x is equal to pi minus cos inverse x इसकी सहायता से हम दोग लिख सकते हैं cos inverse minus 1 upon 2 को pi minus cos inverse 1 upon 2 ठीक है तो pi minus cos inverse 1 by 2 cos में किसका मन होता है cos pi by 3 का मन cos 60 का मन तो cos इसका दम pi by 3 LC हम लेंगे तो 3 pi minus pi by 3 is equal to 2 pi by 3 और यह बिलाउंग करता है 0 से pi के बीच तो आता है इसलिए cos inverse minus 1 by 2 is equal to 2 pi by 3 हमारा अंसर हो गया इससे पर अगला next example है cos inverse minus root 2 तो इसको हम लोग लिख सकते हैं अपने उसी नियम से cos inverse minus x is equal to minus का cos inverse x की सहायता से तो आगया minus cos inverse root 2 root 2 किसका मान होता है cos 45 का cos 45 का cos 5 by 4 cos 2 की सहायता है minus 5 by 4 minus 5 by 2 कामा 5 by 2 minus 0 पर बिलाउंग करता है तो अगया cos minus root 2 का मान क्या आगया minus 5 by 4 हमारा अंसर हो गया हम इनी example के तरह से हम लोगों को एक exercise जो अभी हम दिखा रहे हैं उस exercise के सारे सवालों को हमको करना है इसमें exercise number 2.1 ये 2.1 है इस 2.1 के हम लोग सवाल करेंगे सभी भाईया मिलकर और इनके यहां तक है 4 नमबर तक है आपको करना है और इनका solutions हम सामको डाल देंगे आपको यदि आप लोग मैच करेंगे पहले कोसिस करिए आप फल करते हैं उसके बाद आप जो गलत होंगे वो जो हम डालेंगे दूसरा वीडियो सामको उससे आप मैच कर सकते हैं चेक कर सकते हैं उसे पैकार सही से करेंगे तो सभी भाईयाओं का आज के दिन का कार यह है कि आप ये पूरे अब 2.1 एक्सरसाइज लगाने की कोशिस करेंगे